हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका लर्न एंड फन की आज की हमारी इस क्लास में। बच्चों मेरा नाम है Ujjwala, I am your social science educator और आज की क्लास में बच्चों हम लोग लेकर आ गए हैं the most demanding chapter of all time, जिसका नाम है print culture and the Modern World. और बच्चों आज इस चैप्टर को हम लोग पढ़ने वाले हैं वो भी अंडर थर्टी मिनट्स। तो बच्चों ध्यान से मेरी बात को सुनेगा। आज आप लोग जिन किताबों से दूर डर के भागते हो, प्रिंटेड मटीरियल आपको बहुत ही आम सी बात लगती है, हमेशा से ऐसा सिनेरियो नहीं था। एक टाइम पर there was a lot of demand for printed material, क्योंकि प्रिंटेड मटेरियल एग्जिस्ट ही नहीं करता था। तो कैसे ये प्रिंटेड मटेरियल सर्कुलेशन में आता है, धीरे धीरे कैसे डेवलप होता है, लोगों को प्रिंटेड मटेरियल से डर क्यों लगता है, इंडिया की पूरी कहानी, सब कुछ आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। Let us start today's class. और सबसे पहले बात करते हैं इस प्रिंट कल्चर के शुरुआत की। तो बच्चों सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमारे प्रिंटेड मटेरियल का जो ओरिजिनेशन है वो होता है चाइना, जापान और कोरिया में। तो चाइना, जापान और कोरिया, इन तीन देशों के अंदर सबसे पहले हैंड प्रिंटिंग का इन्वेंशन होता है। हैंड प्रिंटिंग का मतलब ये होता था बच्चों, जैसे कि नाम से ही समझ में आ रहा है, हाथ से चीजों को छापा जाता था। जैसे स्टैंप लगाते ना हम लोग पेपर पे, सेम उसी तरीके से। तो चाइना के अंदर there was this practice of wood block printing. Wooden हम बोल सकते हैं एक तरीके से कलाकृति करे हुए हमारे शब्द लिखे होते थे और उसी को इंक में डुबोया जाता था और फिर उसी को पेपर पे छाप दिया जाता था। बट जो पेपर होता था ना वो काफी थिन और पोरस होता था, तो अगर आप एक साइड पे कुछ छापते थे तो दूसरी साइड पे भी छप जाता था। दैट इज वाई उस पेपर के दोनों साइड आप चीजें छाप नहीं पाते थे। तो पेपर लोगे, वुड ब्लॉक प्रिंटिंग करोगे, बट दी अदर साइड पर भी वो चीज प्रिंट हो जाएगी। सो ऐसे करके धीरे धीरे प्रिंटिंग चालू हुई थी बच्चों। अकॉर्डियन स्टाइल में बुक्स को प्रिंट किया जाता था चाइना के अंदर, जहां पर बच्चों बुक को फोल्ड कर दिया जाता था and it was sticked on one side. Stitch करके ना उसको ऐसे चेप चिपका दिया जाता था और पूरी वो बुक ऐसे फोल्ड करके प्रिंट कर देते थे। अब चाइना के अंदर इस चीज की शुरुआत होती है। उसके बाद बच्चों हम लोग देखते हैं कि प्रिंट टेक्नोलॉजी अर्लीस्ट काइंड की चाइना, जापान, कोरिया में डेवलप होती है। Oldest Japanese books was printed in the 868 AD and this is the Buddhist Diamond Sutra. अब जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है बच्चों वो चाइना से जाती है जापान में, और जापान के अंदर हम लोग देखते हैं कि सबसे पहली किताब जिसको प्रिंट करा गया था उसका नाम है Buddhist Diamond Sutra in Japan. China जो है बच्चों it was number one in the printed material. सबसे ज्यादा प्रिंटिंग मटेरियल चाइना में प्रिंट हो रहा था। क्यों? उसके पीछे भी एक रीजन है, क्योंकि बच्चों चाइना के अंदर कंडक्ट कराए जाते थे ब्यूरोक्रेटिक एग्जामिनेशन। जैसे कि आप लोगों का भी ड्रीम होगा ना आगे चलकर आईएएस, आईपीएस, सिविल सर्वेंट्स बनने का, तो बच्चों सिमिलरली चाइना के अंदर भी ब्यूरोक्रेटिक एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए जाते थे ब्यूरोक्रेसी को चूज करने के लिए, सिलेक्ट करने के लिए, जिस वजह से लोगों को पढ़ना था और पढ़ने के लिए किताब चाहिए होती है। आप लोगों को भी चाहिए होती है ना किताब, मैम भी चाहिए होती है, किताब भी चाहिए होती है। तो इस वजह से टेक्स्ट बुक्स की जो डिमांड है वो बहुत ही ज्यादा थी चाइना के अंदर और टेक्स्ट बुक्स लार्ज वॉल्यूम में वहां पर प्रिंट होने लगती हैं। बच्चों उसके बाद हम लोग देखते हैं कि चाइना के अंदर अर्बन कल्चर डेवलप होता है, प्रिंटिंग कल्चर और ज़्यादा बूम करता है। मर्चेंट्स जो है प्रिंट्स का यूज़ करने लग जाते हैं अपनी ट्रेड इन्फो कलेक्ट करने के लिए। रीडिंग जो है एक लेजर एक्टिविटी बन जाती है, people started enjoying it, specially the rich, the middle class people. Women जो है बच्चों वो भी लिखने लगती हैं, पढ़ने लगती हैं, अपनी खुद की पोएट्री और प्लेज, नाटक वगैरह लिखने लगती हैं। और बच्चों स्कॉलर्स की जो वाइफ्स होती हैं वो अपने खुद के काम को पब्लिश करती हैं, जो कोटेशंस हैं वो भी लाइव्स के बारे में लिखते हैं, ठीक है, रोट अबाउट देयर लाइव्स। तो इस तरीके से प्रिंटेड मटेरियल चाइना के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलप होता है। फिर बच्चों हम लोग देखते हैं कि हाँ, मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस इस टाइम पे यूरोप के अंदर डेवलप हो रही होती है और बहुत सारे यूरोपियंस उस मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस को चाइना में ले जाते हैं। और बच्चों चाइना के अंदर एक जगह है शंघाई, जो कि इनका हब बन जाता है, hub of the new print culture. तो मैकेनिकल प्रिंटिंग यूरोप में डेवलप हो रही है, शंघाई लेकर चले गए हैं बिजनेस करने के लिए और शंघाई बन जाता है hub of the print culture. उसके बाद बच्चों वही चीज है, जापान के अंदर बुद्धिस्ट मिशनरीज जो हैं, जो अपने कल्चर को स्प्रेड करने के लिए होते हैं ना लोग, ठीक है, तो बच्चों रिलीजन को स्प्रेड करना, कल्चर को स्प्रेड करना, तो बुद्धिस्ट मिशनरीज जो हैं हैंड प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी चाइना से जापान में लेकर जाते हैं और हमने देख ही लिया कि वहां पे सबसे पहली बुक किसको प्रिंट करा जाता है। ऑलराइट, ठीक है, तो आई होप बच्चों कि यहां तक हमको बात समझ में आ गई। अब जो है हम लोग चल रहे हैं प्रिंट कम्स टू यूरोप की बात करने के लिए। तो अब जापान, चाइना, कोरिया के अंदर तो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी हो गई है डेवलप, पर अभी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी यूरोप तक कैसे पहुंचती है, चलिए अब इस चीज को देख लेते हैं। तो बच्चों अब ना जैसे डोरा दी एक्सप्लोरर है ना, तो वैसे ही एक्सप्लोरर आते हैं मार्को पोलो जी, और मार्को पोलो जी बच्चों चाइना विजिट करते हैं। अब जब वो चाइना जाते हैं तो चाइना के अंदर उनको मिलती है वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी। इसी वुड ब्लॉक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को लेकर वो इटली आ जाते हैं और बच्चों इटली के अंदर knowledge of wood block printing पूरी की पूरी फैल जाती है और धीरे धीरे पूरे यूरोप के अंदर ये टेक्नोलॉजी फैल जाती है। लेकिन आप लोग अभी सोच रहे होंगे कि मैम अगर इटली में या फिर यूरोप के अंदर अभी तक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी ही नहीं थी तो वहां पर लोग प्रिंटेड मटेरियल कैसे यूज करते थे? बिल्कुल बिल्कुल बहुत सही सवाल है। तो बच्चों अभी तक यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता था मैन्यूस्क्रिप्ट्स का। मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या होती हैं? Manuscripts are the hand written books और द हैंड रिटन डॉक्यूमेंट्स। और बच्चों इनका जो एक्सेस था वो सिर्फ रिच लोगों के पास था, क्योंकि रिच लोगों को लगता था कि वेलम वगैरह जो बहुत मोटा एनिमल स्किन है या वो सब है उस पर चीजें लिखी जाए, हमको प्रोवाइड करी जाए, ऑल ऑफ दोज थिंग्स। तो उस हैंड रिटन मटेरियल को वो लोग यूज करते थे। लेकिन ऑब्वियसली मैन्यूस्क्रिप्ट्स की अपने आप में ही बहुत लिमिटेशंस थी, बहुत कमियां थी। एक तो बच्चों आप उसको हर जगह कैरी करके नहीं लेकर जा सकते थे, मोटी मोटी मैन्यूस्क्रिप्ट्स होती थी, उसको इजीली पढ़ नहीं सकते थे, उसको कॉपी करना काफी एक्सपेंसिव होता था, काफी काफी लेबोरियस टास्क होता था, काफी टाइम कंज्यूमिंग टास्क होता था, काफी समय लग जाता था एक बुक को लिखने में, प्रिंट करने में। उसी के साथ बच्चों ये जो मैन्यूस्क्रिप्ट थी ये काफी नाजुक, काफी फ्रिजाइल हुआ करती थी and they were awkward to handle, इनको हैंडल करना भी काफी मुश्किल हुआ करता था। तो अब बच्चों हम लोग देखते हैं कि मैन्यूस्क्रिप्ट्स जो लोगों की बढ़ती हुई रीडिंग डिमांड थी उसको पूरा नहीं कर पा रही थी और इस टाइम पर there was a need for a better technology, एक नई प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की जरूरत थी और इस नई प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की जरूरत को पूरा करते हैं हमारे जोहान गुटनबर्ग जी। तो गुटनबर्ग जी अपने साथ लेकर आते हैं अपनी प्रिंटिंग प्रेस, जो कि बच्चों एक मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस है। तो 1295 में मार्को पोलो एक्सप्लोरर इटली आते हैं। एक्सप्लोरेशन के बाद स्ट्रासबर्ग जर्मनी जोहान गुटनबर्ग ने सबसे पहली प्रिंटिंग प्रेस 1430s में डेवलप करी और सबसे पहली बुक जो उन्होंने अपनी प्रिंटिंग प्रेस के थ्रू डेवलप या फिर सॉरी प्रिंट करी थी, that was the Bible. But Johann Gutenberg को प्रिंटिंग प्रेस का आइडिया कहां से आया, let us also find that out. बच्चों गुटनबर्ग एक एग्रीकल्चरल एस्टेट में पले बड़े थे, पैदा हुए थे, तो वो बचपन में ही ऑयल प्रेसेस और वाइन प्रेसेस को देखते हैं जहां वाइन बन रही होती है, ऑलिव ऑयल बन रहा होता है। तो वहां से उनको आइडिया आता है कि ऐसे प्रेस कर कर हम लोग प्रिंट कर सकते हैं। तो बच्चों वो जो है अपनी एक मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस को डेवलप करते हैं और सबसे पहले किताब बाइबल को उसके थ्रू प्रिंट किया जाता है। ठीक है, 180 कॉपीज बनाते हैं 3 सालों में। बच्चों आप लोगों को लग रहा होगा कि काफी कम कॉपीज बनाई हैं उन्होंने, बट नहीं यार, कॉपीज काफी ज्यादा थी उस टाइम के हिसाब से। ठीक है, तो अभी जो है हम देख रहे हैं कि एक वो हैंड प्रिंटिंग टेक्निक से थोड़ा लोग आगे बढ़ गए हैं और एक मैकेनिकल प्रिंटिंग टेक्निक जो है जोहान गुटनबर्ग द्वारा इंट्रोड्यूस कर दी गई है। बच्चों ये जो है ये पर्टिकुलर इन्वेंशन लेकर आती है एक प्रिंट रेवोल्यूशन, जिसकी वजह से बच्चों हम लोग देखते हैं कि एक हियरिंग पब्लिक से ट्रांसफॉर्मेशन होता है टुवर्ड्स अ रीडिंग पब्लिक। अब जो किताबें हैं वो पहले के मुकाबले ज्यादा इजीली छप पा रही थी और सस्ते में लोगों को मिल रही थी, तो ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं उनके लिए अब बुक्स एक्सेसिबल हो गई थी। So they were buying the books, they were reading the books. पहले एक हियरिंग पब्लिक होती थी, ओरल लिटरेचर जो है उसको पास ऑन किया जाता था कि मैंने एक कहानी सुना दी, फिर वही कहानी किसी और ने दूसरे को सुना दी। दैट इज हाउ, uh, कल्चर जो है उस टाइम पे हुआ करता था। बट देन ये लोग जो है बच्चों, they are shifting towards, at that time they were shifting towards the reading public. अब जो है किताबें क्योंकि आ गई हैं, प्रिंटेड मटेरियल क्योंकि आ गया है, तो अब ये रीड भी कर सकते हैं। ऑलराइट, फिर इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं तो एक न्यू रीडिंग पब्लिक आ गई है। प्रिंटर्स जो है वो पॉपुलर बैलेड्स, फोक टेल्स बच्चों पब्लिश करने लग गए। और सिर्फ ऐसा नहीं है कि लिखा जा रहा था हर चीज को, कि हर चीज मतलब प्रिंट हो रही थी, सिर्फ लिखना लिखना लिखना, ऐसा नहीं है। इलस्ट्रेशंस भी की जा रही थी, पिक्चर्स वगैरह थोड़े बहुत वो भी बनाई जा रही थी to make it more and more interesting. इतना सारा प्रिंट तो डेवलप हो रहा है, लेकिन क्या हर कोई इस प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के आने से खुश है? ऐसा नहीं था। अब बच्चों जब प्रिंट डेवलप होने लग गया, लोग पढ़ने लिखने लग गए, एक न्यू रीडिंग पब्लिक आ गई, तो लोग जागरूक होने लग गए, जागो ग्राहक जागो। हाँ देखो, हम लोग पढ़ाई क्यों करते हैं? ताकि हमारा दिमाग जो है वो विकसित हो सके, हमारे अंदर एक वो रैशनैलिटी आ सके, रीजन आ सके, हम लोग क्रिटिसाइज कर सके, क्वेश्चंस पूछ सके, हाँ, एंड ऑल ऑफ दैट। ठीक है, तो बच्चों यहाँ पर हम देखते हैं कि प्रिंट रेवोल्यूशन का इंपैक्ट ये था कि एक न्यू रीडिंग पब्लिक क्रिएट हुई थी, लेकिन इस न्यू रीडिंग पब्लिक के क्रिएट होने से there were a lot of people जिनके अंदर आ गया था फियर ऑफ प्रिंट, यानी कि प्रिंट कल्चर का डर, और स्पेशली हमारी एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटीज के अंदर, यानी कि जो मोनार्की थी, राजा महाराजा लोग वो डर रहे थे, जो हमारा चर्च था जो अभी तक लोगों को धर्म के नाम पर डरा रहा था वो खुद डरने लग गया था। तो बच्चों not everyone welcomed the printed books and those who did they had fears about it. ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हर किसी ने एक तो वेलकम नहीं करा, और अगर किसी ने वेलकम भी करा तो उसके अंदर डर था। क्या डर था? पांच पॉइंट्स हैं। सबसे पहली चीज बच्चों, print created wide circulation of ideas, introduced a new world of debates and discussions. तो एक तरीके से बच्चों बहुत सारे आइडियाज लोगों के बीच में सर्कुलेट होने लग गए हैं, एक नया वर्ल्ड डिबेट्स का, डिस्कशन का, बहसबाजी का इमर्ज हो गया है। बच्चों दो जो लोग एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटीज के साथ डिसएग्री करते थे, राजा महाराजा के साथ या चर्च के साथ डिसएग्री करते थे, वो अब अपने पॉइंट को प्रिंट कर सकते थे और उस अपने जितने भी ख्यालात हैं, आइडियाज हैं, उनको सर्कुलेट कर सकते थे, दूसरों तक पहुंचा सकते थे। तीसरी चीज थी प्रिंट के थ्रू बच्चों वो जो है लोगों को परसुएड कर सकते थे कि आप भी अलग तरीके से सोचिए, ठीक है, अलग तरीके से सोचने की कोशिश करो और एक्शन लेने की कोशिश करो, डरो मत। साथ ही में बच्चों चौथी चीज ये थी, एक डर ये भी था कि अगर जो चीजें प्रिंट करी जा रही हैं उसको कंट्रोल नहीं किया गया तो उससे लोगों के अंदर बागी ख्याल जो हैं, रिबेलियस थॉट्स जो हैं वो आ जाएंगे और लोग जो है चर्च के खिलाफ, राजा के खिलाफ धावा बोल देंगे। और पांचवी चीज ये थी बच्चों, जो वैल्यूएबल लिटरेचर है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा इस न्यू प्रिंटिंग जो मटेरियल है इसके आने से। आगे देखिए क्या होता है। तो यहां पर आ जाते हैं हमारे मार्टिन लूथर, जो कि बच्चों अपनी किताब लिखते हैं 95 थीसिस, जिसको न्यू टेस्टामेंट के नाम से भी जाना जाता है। और यहां पर मार्टिन लूथर उन लोगों का जो डर था ना उसको हकीकत में तब्दील कर देते हैं। चर्च को डर था कि हमारी अथॉरिटी के खिलाफ कोई ना बोले, और मार्टिन लूथर में ने 1517 में बच्चों उस डर को हकीकत में तब्दील कर दिया। और बच्चों उन्होंने जो रोमन कैथोलिक चर्च था, एस्टैब्लिश्ड इंस्टीट्यूशन क्रिश्चियनिटी का, उसको क्रिटिसाइज करा, उसकी सारी प्रैक्टिसेस को क्रिटिसाइज करा। और बच्चों हम लोग देखते हैं कि इन्होंने चर्च को ही डिवाइड कर दिया, क्रिश्चियन रिलीजन के अंदर बंटवारा कर दिया, प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन को शुरू कर दिया। तो बच्चों जितने भी लोग कैथोलिक्स के अगेंस्ट गए थे, they were the Protestants within Christianity. तो यहाँ पर दो सेक्ट में क्रिश्चियंस बढ़ जाते हैं, एक कैथोलिक्स और एक Protestants, which were led by Martin Luther. और बच्चों मार्टिन लूथर यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी लाइन बोलते हैं कि printing is the ultimate gift of God and the greatest one, क्योंकि प्रिंट के कारण ही तो है कि वो अपने आइडियाज को लोगों तक पहुंचा पाए, है ना। तो यहाँ पर हम लोग आगे देखते हैं बच्चों, उसके बाद यहाँ पर रीडिंग मेनिया और ज्यादा बढ़ता है। Tremble therefore tyrants of the world. बच्चों हम लोग देखते हैं यहाँ पर धीरे धीरे जो खतरा है वो हमारे टायरेंट्स के ऊपर आ जाएगा। टायरेंट्स कौन होते हैं? जो मोनार्क्स हैं। लेकिन उससे पहले देखो चर्च के ऊपर जो खतरा है, ये मेनोकियो ने भी एक धावा बोला। मेनोकियो इटली के एक मिलर थे और बच्चों उन्होंने बाइबल पढ़ी और उन्होंने अपने दिए हेरेटिकल आइडियाज। हेरेटिकल आइडियाज क्या होते हैं? जो किसी एस्टैब्लिश्ड इंस्टीट्यूशन के खिलाफ होते हैं। एक एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटी थी ना चर्च, उसके खिलाफ आपने जो बाइबल है उसको ही क्रिटिसाइज कर दिया। तो बच्चों यहाँ पे चर्च जो है उसको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। और यहाँ पे मेनोकियो बोलते हैं कि चर्च जो है ना उसको मतलब वो लोगों को ज्ञान देते हैं कि what is right what is wrong, उनको क्या पता है क्या सही है क्या गलत है, तो चर्च की बातों में मत आओ। और बच्चों चर्च इतना ज्यादा गुस्सा हो जाता है मेनोकियो से कि मेनोकियो को सूली पे चढ़ा देते हैं, मार देते हैं, एग्जीक्यूट कर देते हैं। उसके बाद बच्चों यहाँ पर we see tremble therefore tyrants of the world. यहाँ पे लुई सेबास्टियन मर्सियर आते हैं जो कि एक नॉवेलिस्ट हैं एटीन सेंचुरी फ्रांस के, और ये डिक्लेयर करते हैं कि printing press is the most powerful engine of progress and public opinion is the force that will sweep despotism away. अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये डेस्पोटिज्म किस बला का नाम है। बच्चों despotism is a type of rule जहां पे जो राजा होता है उसकी पावर पर कोई कंट्रोल ही नहीं है, अंधाधुंध तरीके से राजा रूल करता जा रहा है बिना किसी की सुने, बिना किसी की माने, जो उसके मन में आ रहा है वो कर रहा है। तो यहाँ पर बच्चों क्योंकि प्रिंटिंग मटेरियल सर्कुलेट हो रहा था, लोगों की थिंकिंग विकसित हो रही थी, people were criticising, questioning the authority of the established institutions. तो यहाँ पे लुई सेबास्टियन मर्सियर बोल देते हैं कि यार प्रिंटिंग प्रेस बहुत ही पावरफुल है, चीज जो है ना बहुत बढ़िया चीज है, और ये जो है डेस्पोटिज्म निकाल के बाहर फेंकेगी, क्योंकि लोग जो है बच्चों अब they have become, uh, like rational and they will question the authority of the monarchs, और धीरे धीरे मोनार्की को ही भगा डालेंगे। तो हम लोग देखते हैं बच्चों की एक तरीके से प्रिंटिंग मटेरियल ने ही हमारी फ्रेंच रेवोल्यूशन के लिए ग्राउंड भी प्रिपेयर करा है। We see that many thinkers like Voltaire, Rousseau, they all, uh, like put on some ideas. उन्होंने बहुत सारे आइडियाज सर्कुलेट करे अपने, बताया कि ये जो डेस्पोटिक रूल है दिस इज वेरी रॉन्ग। उनके आइडियाज लोगों में सर्कुलेट हुए, लोग उनके आइडियाज को समझते हैं एंड धीरे धीरे फ्रेंच रेवोल्यूशन का ग्राउंड प्रिपेयर होता है। So print created a new culture of dialogue, debate by the 1780s. There was an outpouring of literature that mocked the royalty and criticized their morality. तो बच्चों जितने भी राजा महाराजा थे और वो जो भी हरकतें करते थे उन सभी को क्रिटिसाइज कर दिया जाता है बिकॉज अब प्रिंटिंग मटेरियल बहुत तेजी से बढ़ रहा है। किस तरीके का प्रिंटिंग मटेरियल बढ़ रहा था सेवनटीन्थ एटीन सेंचुरी में? बच्चों हम लोग देखते हैं तीन तरीके का प्रिंटिंग मटेरियल। एक था एल्मनैक्स। एल्मनैक्स होते थे जैसे पंचांग वगैरह होती है ना, religious calendars, fortune and all of that, उस सबसे रिलेटेड होता था। पेनी चैप बुक्स थी जो कि एक ही पेनी में मिल जाती थी। कि-, अ, किताब होती थी बच्चों छोटी छोटी सी जो लोग अपनी जेब में रख के भी घूम सकते थे, और इनको सर्कुलेट किया जाता था हमारे चैप मैन द्वारा जो कि एक जगह से दूसरी जगह इन किताबों को बेचने जाते थे।
एक होती थी बिब्लियोथिक ब्लू। बच्चों ब्लू कलर के कवर में ये किताब मौजूद थी, फ्रांस के अंदर इसको बेचा जाता था कम प्राइस पर, क्योंकि इसकी क्वालिटी भी उतनी बेकार होती थी, खराब होती थी, ठीक है। So these were the different types of literature जो इस टाइम पे सर्कुलेट कर रहे थे। As you can see, children, women and workers. तो यहाँ पर गाइज ये जो तीन कैटेगरीज हैं इनके बारे में हम इसलिए बात कर रहे हैं बिकॉज देखिए बच्चे जो थे इस टाइम पे दे वर लाइक द पीपल जिनके लिए टेक्स्ट बुक्स की जरूरत थी। बहुत भारी मात्रा में टेक्स्ट बुक्स को प्रिंट किया जा रहा था as primary education was made compulsory for children. तो स्कूल टेक्स्ट बुक्स प्रिंट की जा रही थी, ऑल्दो बच्चों को कोई पढ़ने लिखने का इतना शौक होता नहीं है, लेकिन हाँ मजबूरी है, करनी पड़ेगी। साथ ही में बच्चों इस टाइम पर बच्चों के लिए ग्रिम ब्रदर्स आते हैं और ग्रिम ब्रदर्स जो हैं बहुत सारी ट्रेडिशनल फोक टेल्स जो लोक कथाएं होती हैं उनको कंपाइल करने लगते हैं, बहुत साल उस पर लगाते हैं और बच्चों फिर उसको बच्चों के लिए बुक्स के फॉर्म में उन स्टोरीज को पब्लिश करते हैं। सो, ये एक नई तरीके की चीज़ थी जो इस टाइम पर आती है, लाइक स्टोरीज फॉर चिल्ड्रन। उसके बाद बच्चों वी आल्सो सी विमेन जो है इस टाइम पर, अगर विमेन की बात करें तो विमेन बच्चों रीडर्स भी थी and they also became writers. Obviously बहुत सारा ऐसा लिटरेचर था जो विमेन के लिए आता था विच वाज ओनली स्पेसिफिक, जहां पर उनको घर का काम सिखाया जा रहा था, हाउस कीपिंग सिखाई जा रही थी, घर के अंदर कैसे रहना है, ओबीडियंट वाइफ्स कैसे बनना है, ये सारी कहानियां सिखाई जा रही थी। Jane Austen, Bronte sisters, George Eliot, ये सारी हमारी डिफरेंट डिफरेंट फीमेल ऑथर्स है बच्चों, काफ़ी फेमस फीमेल ऑथर्स जो इस टाइम पे इमर्ज करती हैं और एक बहुत स्ट्रॉन्ग फीमेल कैरेक्टर को वो बिल्ड करती हैं अपनी स्टोरीज के थ्रू। सो बच्चों हम लोग देख सकते हैं कि जैसे जैसे प्रिंटिंग फैल रही है, प्रिंटिंग बढ़ रही है, the role of women is also becoming stronger with it. साथ ही में यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं वर्कर्स की जब बात करते हैं तो वर्कर्स बच्चों बहुत सारी ऐसी लाइब्रेरीज थी जहां पर वर्कर्स को किराए पर बुक्स मिलती थी कि आप अभी लाइब्रेरी से ले लो, फिर पढ़ लो and then you have to return it back. और बहुत सारे workers as they were also working, तो बच्चों आप ये मतलब उनके अंदर का एंथुजियाज्म देखो कि वो काम भी करते थे, इतने लंबे लंबे आवर्स काम भी करते थे, and then they also had the time, मतलब they they obviously didn't have time but they took out some time to study and they were self taught, खुद से खुद को ही पढ़ना सिखा रहे थे वो, ठीक है बच्चों। तो वो अपने आप को एजुकेट करते हैं, बहुत सी ऑटोबायोग्राफीज लिखते हैं, अपनी लाइफ के ऊपर कहानियां लिखते हैं और पॉलिटिकल ट्रैक्ट्स भी लिखते हैं, ठीक है। Slowly and steadily working day also decrease, number of hours decrease and वो और ज्यादा पढ़ने लगते हैं, लिखने भी लगते हैं। साथ ही बच्चों इस टाइम पर हम लोग देख रहे हैं production of schools text books became critical, lending libraries England became instruments for educating white collar workers, artisans, lower middle class people. So all of these people were also getting educated. साथ ही में और भी इन्वेंशंस आती हैं, रिचर्ड एम हो हैं बच्चों, वो लेकर आते हैं एक पावर ड्रिवन सिलेंड्रिकल प्रेस, जिसमें एक कैपेसिटी थी कि 8000 शीट्स प्रति घंटे की कैपेसिटी से वो मशीन प्रिंट कर सकती थी। फिर एक ऑफसेट प्रेस आती है, उस ऑफसेट प्रेस बच्चों वो आयरन करने वाली प्रेस नहीं, प्रेस प्रिंटिंग प्रेस की बात हो रही है। तो ऑफसेट प्रेस छह रंग एक ही टाइम पर प्रिंट कर सकती थी, ठीक है। So these were the inventions that kept on coming. एक जोहान गुटेनबर्ग जी ने तो कर ही दी थी इन्वेंशन, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे इन्वेंशंस और बढ़ती जाती हैं, प्रिंटिंग प्रोसीजर और तेजी पकड़ लेता है और ज्यादा से ज्यादा बुक्स, क्योंकि डिमांड भी इतनी ज्यादा थी तो उस हिसाब से टेक्नोलॉजी तो लानी ही पड़ेगी, नहीं तो कैसे उस डिमांड को पूरा करोगे। That kept on happening. अब बच्चों हम लोग चलते हैं India and the world of print में। India and the world of print की बात करते हैं। यहाँ पर भी बच्चों जब प्रिंटिंग टेक्निक नहीं आई थी उससे पहले मैन्यूस्क्रिप्ट्स का ही यूज होता था। मैन्यूस्क्रिप्ट्स क्या, यानी कि हमारे हैंड रिटन डॉक्यूमेंट्स जिसके बारे में हमें ऑलरेडी पता है कि क्या लिमिटेशंस होती हैं। एक तो बहुत समय लग जाता है कॉपी करने में, फ्रैजिल होती हैं, हर जगह कैरी नहीं कर सकते, तो बहुत सारी लिमिटेशंस हैं, ठीक है। अब बच्चों इंडिया के अंदर एक रिच और ओल्ड ट्रेडिशन था हैंड रिटन मैन्यूस्क्रिप्ट्स का, हाथ से लिखी जाती थी मैन्यूस्क्रिप्ट्स, संस्कृत भाषा में, अरबिक में, पर्शियन में और बहुत सारी वर्नाक्यूलर यानी कि लोकल लैंग्वेजेस के अंदर ये ट्रेडिशन मौजूद था। Manuscripts however were highly expensive and fragile, obviously बहुत नाजुक होती थी, नाजुक कलियां, और highly expensive, they were also very very expensive. साथ ही में बच्चों हम लोग देखते हैं फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस गोवा में आती है, जो कि पोर्टुगीज मिशनरीज अपने साथ मिड सिक्सटीन सेंचुरी में लेकर आते हैं। गोवा जो कि बच्चों एक हमारा कोस्ट की साइड पे आ जाता है, गोवा में सबसे पहले जो पोर्टुगीज मिशनरीज आए थे, मिशनरीज कौन होते हैं? वो लोग जो अपने रिलीजन को अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के थ्रू फैलाने आते हैं। तो बच्चों वो लोग आते हैं और वो अपने साथ प्रिंटिंग टेक्निक को लेकर आते हैं इंडिया में। 1674 तक about 50 books had been printed in Konkani, in Kannada languages, and from 1780 James Augustus Hicky also began to edit the Bengal Gazette. अब बच्चों ये बंगाल गैजेट तो एडिट कर देते हैं, लेकिन इस न्यूज़पेपर के अंदर ये जो है हमारी ईस्ट इंडिया कंपनी के जो हाई पोजीशन ऑफिसर्स होते हैं उनको क्रिटिसाइज करते हैं, और ईस्ट इंडिया कंपनी को ये चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं आती, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पर वही चीज़ है कि जो एस्टैब्लिश्ड अथॉरिटीज हैं, जो अथॉरिटीज पावर में है, उनको बिल्कुल भी नहीं चाहिए कि उनकी अथॉरिटी को क्रिटिसाइज हल्का सा भी किया जाए। अभी जैसे हमने यूरोप में देखा था ना कि कैसे जो है रिलीजियस अथॉरिटीज को ये डर लगने लगता है कि उनकी जो पावर है वो छीन ली जाएगी, या फिर जो लोग हैं वो उनको क्रिटिसाइज करने लगेंगे, उनके खिलाफ हो जाएंगे। वही सेम डर इंडिया के अंदर भी बच्चों लगने लगता है। इस टाइम पर जब प्रिंटिंग कल्चर आता है, प्रिंट सर्कुलेट होने लगता है लोगों के बीच में, तो जितनी भी रिलीजियस अथॉरिटीज है, चाहे वो हिंदूज हो, हिंदू रिलीजियस अथॉरिटीज या मुस्लिम रिलीजियस अथॉरिटीज हो, बच्चों उन सभी को डर लग रहा था पब्लिक डिबेट से, और इस मतलब एक डर था कि रिलीजियस रिफॉर्म ना आ जाए।
बदलाव ना आ जाए धर्म के अंदर, धर्म बदलना नहीं चाहिए लोगों के बोलने से, कहने से। तो बच्चों यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि 1822 से दो पर्शियन न्यूज न्यूज़पेपर्स को पब्लिश किया जाता है, जाम जहाननामा, शमसुल अखबार। Newspapers conveyed news from one place to another, creating pan Indian identities. तो पर्शियन न्यूज़पेपर्स या फिर वर्नाक्युलर लैंग्वेजेस में न्यूज़पेपर्स, लोकल लैंग्वेजेस में न्यूज़पेपर्स, हिंदी में, उर्दू में, बच्चों ये सब अखबार क्यों छप रहे थे? ताकि लोग अपनी संस्कृति को ना भूल जाएं, अपनी लोकल लैंग्वेजेस को इंटैक्ट रखें। होता क्या है बच्चों, this was the time of religious debate. Religious debate का टाइम था। बहुत सारे इश्यूज हिंदू धर्म के अंदर, जैसे विडो इमोलेशन का इशू हो गया, सती प्रथा हो गई कि जब एक औरत जिसके पति की डेथ हो जाती है उसको फ्यूनरल पायर पे अपने पति की चिता पे आग में जल के राख होना होगा। बच्चों इसके खिलाफ बहुत सारा यहाँ पर डिबेट होता है। साथ ही में मोनोथीज्म, कि आप एक ही गॉड को वर्शिप करो। हिंदू धर्म के अंदर आप देखते हो बहुत सारे भगवानों को लोग वर्शिप करते हैं। आइडोलेट्री की बात हुई कि आइडल वर्शिप की, तो कुछ लोग उसके फॉर, कुछ लोग अगेंस्ट, वो सारी चीजें थी। ब्राह्मणिकल प्रीस्टहुड, कि ब्राह्मण्स जो ये प्रीस्टहुड निभा रहे हैं और सबको रूल्स रेगुलेशंस बता रहे हैं, तो क्यों कर रहे हैं, किसने उनको ये अथॉरिटी दी है? तो बच्चों इन सब चीजों में बहुत बहसबाजी होने लगती है because of the coming of the print culture. और इस टाइम पर हम लोग देखते हैं हमारे एक सोशल रिफॉर्मर राजा राम मोहन रॉय बच्चों बहुत सारी चीजों के एस्टैब्लिश्ड रिलीजियस प्रैक्टिसेस के खिलाफ, जैसे सती प्रथा हो गई, विडो रीमैरिज की बात हो गई, इन सब चीजों की सती को हटाने की, विडो रीमैरिज होने की बात करते हैं। और बच्चों वो एक अखबार भी लेकर आते हैं संबद कौमुदी। लेकिन उसको काउंटर करने के लिए हमारी जो हिंदू हिंदू ऑर्थोडॉक्सी थी, हिंदू ऑर्थोडॉक्स जो लोग थे, पंडित वगैरह ये सब लोग, बच्चों ये उसको काउंटर करने के लिए समाचार पत्रिका ले आते हैं, जहां पर वो जस्टिफाई करते हैं कि हमारी जितनी भी रिलीजियस प्रैक्टिसेस चल रही हैं वो बिल्कुल ठीक है, सो डोंट क्वेश्चन देम। उसी के साथ साथ अगर हम इस्लामिक धर्म की बात करें तो बच्चों वहां पर जो उलामाज होते हैं, उलामाज को ये डर था कि अब जो मुस्लिम डायनेस्टीज हैं वो गिर जाएंगी, ये जो क्रिश्चियन धर्म के लोग ब्रिटिशर्स आएंगे, ये लोगों को कन्वर्ट करेंगे, उनका धर्म परिवर्तन करेंगे, ठीक है, उनका धर्म परिवर्तन करेंगे, और बहुत सारा डर उनको लग रहा था। तो बच्चों इसी डर के कारण वो अपना लिटरेचर प्रिंट करने लगते हैं, वो फतवा जारी कर देते हैं, एक लीगल हम ऑर्डर बोल सकते हैं, रिलीजियस लीगल ऑर्डर, जिसके थ्रू वो लोगों को ये बता रहे थे कि आप लोगों को कैसे बिहेव करना है, कैसे एक्ट करना है। So don't get influenced by the Britishers, by the Christian religion, आपको अपने ही रिलीजन में इंटैक्ट रहना है। तो इसके लिए ये सब कोशिशें यहाँ पे की जा रही थी बाय आवर रिलीजियस अथॉरिटीज। साथ ही बच्चों यहाँ पे न्यू फॉर्म्स ऑफ पब्लिकेशन में विमेन एंड प्रिंट की बात करते हैं। सो बाय दी 1870s caricatures, cartoons को पब्लिश किया जा रहा था जर्नल्स के अंदर, न्यूज़पेपर्स के अंदर।
और सोशल और पॉलिटिकल इश्यूज का एक तरीके से हम बोल सकते हैं थोड़ा सार्केस्टिक वे में उनको मॉक करके, उनका मजाक उड़ा के एक बहुत सीरियस इशू को हाईलाइट करने की कोशिश की जा रही थी। तो बच्चों कैरिकेचर्स देखे होंगे आपने कि एक इंसान होता है उसका एक बड़ा सा मुंह बना देते हैं और छोटी सी बॉडी, सो वो कैरिकेचर्स ऐसे में बनाने लग गए कार्टून्स के through. So they were like mocking issues which were actually very serious issues. लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए एक मजाक के तरीके से उसको पेश करना, बहुत सीरियस इशू को। तो ये सब चीजें हो रही थी, सोशल इश्यूज, सामाजिक मुद्दों पर, राजनीतिक मुद्दों पर। Many journals began carrying the writings by women explained why women should be educated. और बच्चों भारत के अंदर भी हम लोग देखते हैं कि महिलाओं की जो एजुकेशन है, जो पढ़ाई लिखाई है, उस पर जोर देने के लिए बहुत से जर्नल्स, बहुत सी महिलाएं जो खुद से लिखने लगी writings, that all was happening. And Hindi printing began seriously only from the 1870s. तो हिंदी में जो प्रिंटिंग है 1870s से वो सीरियसली शुरू होती है। फिर हम बात करते हैं at the end print and censorship की, जहां पर हम लोग देखते हैं बच्चों 1820s Calcutta Supreme Court pass certain regulations to control press freedom and the company began encouraging publication of e newspapers that would celebrate the British rule. हो क्या रहा था, जितनी भी चीजें ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट होती थी उनको बच्चों सेंसर कर दिया जाता था, और जितनी भी चीजें ब्रिटिश रूल को सेलिब्रेट करती थी वो जारी कर दिया जाता था, बिकॉज सबको पता था कि प्रिंट कल्चर का इम्पैक्ट लोगों पर कितना ज्यादा होता है। लोग प्रिंट कल्चर के फैलने से अगर किसी भी एक चीज, किसी भी एक थॉट प्रोसेस को फैलाया जाएगा प्रिंट कल्चर के थ्रू, तो people would start believing in that. तो अगर लोग ब्रिटिशर्स को क्रिटिसाइज करेंगे तो उनके खिलाफ एक माहौल सोसाइटी में डेवलप होगा, और उसी चीज को रोकने के लिए बच्चों ब्रिटिश रूलर्स जो थे वो सेंसर कर देते थे ऐसे किसी प्रिंट को, और जो प्रिंट उनको एक तरीके से बहुत अच्छे से दिखाता था, उनको बहुत अच्छा डिपिक्ट करता था, उस प्रिंट को जो सेलिब्रेट करता था उनको, उसको सर्कुलेट करने की यहाँ पर कोशिश वो लोग करते थे। साथ ही में बच्चों इस टाइम पर एक एक्ट आती है, उस एक्ट का नाम है वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट, और इसको 1878 में पास किया जाता है। अब इस एक्ट के साथ क्या होता है, गवर्नमेंट जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार थी उसको बहुत पावर मिल जाती है कि बच्चों वो क्या कर सकती है, वो जितने भी work vernacular press, vernacular newspapers, जो लोकल लैंग्वेजेस में न्यूज़पेपर्स प्रिंट होते थे उन पर चेक रख सकती है। चेक रखती थी, रेगुलर ट्रैक रखती थी उन न्यूज़पेपर्स का, और अगर कोई भी सेडिशियस गतिविधि पाई जाती थी, यानी कि सरकार के खिलाफ अगर कुछ भी लिखा होता था, तो उन न्यूज़पेपर्स को वार्निंग दी जाती थी, चेतावनी दी जाती थी कि ये सब प्रिंट मत किया करो। और अगर बच्चों वो न्यूज़पेपर्स उस चेतावनी को इग्नोर करते थे कि अरे ब्रिटिशर्स हैं तो कुछ भी बोलते रहेंगे, तो उस सिनेरियो के अंदर बच्चों हम लोग देखते हैं कि प्रेस को सीज कर लिया जाएगा और साथ ही में जितनी भी प्रिंटिंग मशीनरी थी उसको कॉन्फिस्केट कर लिया जाएगा, छीन लिया जाएगा, उनसे जब्त कर लिया जाएगा।
तो ये सारी चीजें हो रही थी और ब्रिटिशर्स के पास काफी ज्यादा पावर्स आ गई थी टू सेंसर थिंग्स। साथ ही बच्चों पंजाब रेवोल्यूशनरीज जो थे, जो क्रांति की बात कर रहे थे, ब्रिटिशर्स के खिलाफ जा रहे थे, उनको डिपोर्ट कर दिया जाता है, जिसके बाद बाल गंगाधर तिलक बच्चों लिखते हैं उनके साथ सिंपथाइज करते हुए इन हिज न्यूज़पेपर केसरी, और वहां पर हम लोग देखते हैं कि उनको इम्प्रिजन कर दिया जाता है 1908, जिसकी वजह से बहुत वाइड स्प्रेड प्रोटेस्ट कंट्री में हमको देखने को मिलता है कि सिर्फ इस बेसिस पर आपने उनको अरेस्ट कर लिया है, जेल में डाल दिया है, बिकॉज उन्होंने सिंपथाइज कर लिया with the revolutionaries. Very nice. तो इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है समाप्त। I hope you all like the chapter और इस छोटी एक्सप्लेनेशन तो कहीं और नहीं मिली होगी। तो अगर बच्चों आपको दूसरे चैप्टर्स की भी ऐसी एक्सप्लेनेशन चाहिए तो do let me know in the comment section. Thank you so much for all the love. Take care guys, I will see you next time. Bye.